प्राटाइम्स जो ग्रहागों को सोसल डिस्टेंसिंग में ना खड़े होने पर भी उन्हें सामान देते हैं और इसी तरह से नियमों का पालन ना करने वालों पर मनपा ने कारवाई की है ये कारवाई मनपा कमिशनर विजय सिंगल के आदेशा अनुसार मुम्रा प्रभाग समीति के साहय तो महेश आहर द्वारा की गई है आपको बता दे कि मुम्रा प्रभाग समीति के अंतरगत सरकारी काम में बाधा डालने के मामले में आठ लोगों के खिलाफ आपदा परतिबंधक अधिनियम तथा संक्रमक रोग परतिबंधक कायदा के तहत मुम्रा पुली स्टेशन में आ वही करीब 200 दुकानदारों को नोटिस भी जारी किया गया है जो सोसल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करते थे साथ ही 32 दुकानदारों पर मास्त ना लगाने की वज़ा से कारवाई कर एक दुकान से 1000 रुपे दंड वसूला गया है और आगे भी मनपा इसी तरह से कारवाई करेगी जो भी नियमों का उलंगन करेगा या सरकारी काम में बाधा डालेगा उस पर इसी तरह की कारवाई की जाएगी तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे प्रहाल टाइम से ताजा तकिन खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें